नमस्कार दोस्तों, हम लोग जब laptop motherboards को रिपेयर्स करते हैं तो हमारा जो मेन दिक्कत होता है वो दिक्कत होता है कि नो display problem को किस तरह से सॉल्व किया जाए। क्योंकि डेड का तो एक होता है ना पावर सीक्वेंस होता है, तो डेड के पावर सीक्वेंस को हम कर सकते हैं, लेकिन जब नो डिस्प्ले होता है तो नो डिस्प्ले में बहुत सारे सिग्नल्स होते हैं। सिग्नल यानी जहाँ पे वाइब्रेशन, ऑसिलेशन, जैसे यहाँ पे स्क्रीन में हमें दिख रहा है, तो जैसे हम लोग क्लॉक देखते हुए क्रिस्टल को चेक करना है, या फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे जो एलपीसी क्लॉक देखना है या एलपीसी फ्रेम देखना है, या एसएम बस या आई टू सी बस जिसको बोलते हैं उसको अगर हमें चेक करना है, फिर यहाँ के जो रैम के जो सिग्नल है उसकी जो क्लॉक को देखना है, या फिर हमारा जो बायस है, यहाँ पे जो बायस है तो उसका जो कम्युनिकेशन है सीपीयू के साथ वो चेक करना है, या फिर हमारा ये जो कम्युनिकेशन है विद द डिस्प्ले ये सब चेक करना है। तो ये सब कम्युनिकेशन हम लोग मल्टीमीटर से नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे वाइब्रेशन है, यहाँ पे क्या है सिग्नल है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी है, अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज होती है, और ये सब ये फ्रीक्वेंसीज को हमें अगर चेक करना है तो हमें लगेगा ऑसिलोस्कोप, यानी ऑसिलोस्कोप के बिना हम लोग चेक नहीं कर सकते, नहीं तो फिर एक रैंडमली अंदाज से ये चेंज करो वो चेंज करो अंदाज से हो जाता है। लेकिन रियल में ये सीपीयू काम कर रहा है क्या, रियल में ये सीपीयू क्लॉक दे रहा है क्या, या रियल में ये सीपीयू चिप सिलेक्ट सिग्नल दे रहा है क्या, या फ्रेम दे रहा है क्या, या फिर ये रैम के सिग्नल को जनरेट कर रहा है क्या, या आरटीसी क्लॉक जनरेट कर रहा है। जैसे laptop के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं नो डिस्प्ले के रिलेटेड, तो हमें पता नहीं चलता है कि सीपीयू रिस्पॉन्ड कर रहा है नहीं कर रहा है, या बायस रिस्पॉन्ड कर रहा है नहीं कर रहा है, या रैम रिस्पॉन्ड कर रहा है, रैम का जो एसएम बस होता है या फिर रैम के ऊपर जो एसपीडी होता है तो एसपीडी का जो कम्युनिकेशन है, तो ये सारे कम्युनिकेशंस को हम लोग मल्टीमीटर से नहीं चेक कर सकते। तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं ऑसिलोस्कोप को। लेकिन दिक्कत यह है कि सब लोग ऑसिलोस्कोप को अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि ऑसिलोस्कोप महंगा होता है। कम से कम 200 मेगाहर्ट्ज का ऑसिलोस्कोप अगर रहेगा तो हम लोग ये सारे सिग्नल को चेक कर सकते हैं। और 200 का 100 मेगाहर्ट्ज का जो ऑसिलोस्कोप है लगभग 30 टू 35,000 में आता है, तो सब इंजीनियर्स है उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। तो दोस्तों इसके लिए हमने एक डिवाइस बनाया और ये डिवाइस पीसी को हम लोग कनेक्ट करके उसके सारे सिग्नल को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है वो डिवाइस, और ये डिवाइस से हम लोग सारे सिग्नल को चेक कर सकते हैं। तो ये डिवाइस में सिंपल है, यूएसबी के साथ ये एनालाइजर है, ये एनालाइजर को हमने थोड़ा सा मॉडिफाइड कर दिया है और यहाँ पे हमने दो प्रोब दे दिए। ये दो प्रोब किस तरह से, एक प्रोब को आपको ग्राउंड में कनेक्ट करना है, एक प्रोब को जो सिग्नल, ये जितने भी सिग्नल्स है वो सिग्नल्स को कनेक्ट करना है और इसको यूएसबी पे कनेक्ट करना है, और यूएसबी से वो उसके सिग्नल हमारे मॉनिटर के स्क्रीन पे वो दिखेंगे, जहां पे वो सारे सिग्नल को हम इसको चेक कर सकते हैं और आराम से उसको डायग्नोज कर सकते हैं कि जैसे मेरा सीपीयू रिस्पॉन्ड कर रहा है कि नहीं, या मेरा बायस रिस्पॉन्ड कर रहा है कि नहीं, या मेरा एसआई रिस्पॉन्ड कर रहा है कि नहीं, या मेरा रैम रिस्पॉन्ड कर रहा है कि नहीं, या जो स्क्रीन के साथ जो एलसीडी के साथ कम्युनिकेशन जिसको एलपीसी या ईडीपी बस बोलते हैं वो ईडीपी कम्युनिकेशन हो रहा है कि नहीं। ये सारे जो बस के सिग्नल है, क्योंकि motherboard में सारे बसेस है, डिफरेंट डिफरेंट बसेस आते हैं, जैसे एफडीआई बस आता है या एडीपी बस आता है, तो बहुत सारे सिग्नल है, एसपीआई बस आता है, एलपीसी बस आता है। तो ये बसेस को अगर चेक करना है, ये एनालाइजर से हम उसको आराम से टेस्ट कर सकते हैं और आसानी से प्रॉब्लम कहाँ पे उसको हम लोग देख सकते हैं। तो ये एनालाइजर को किस तरह से इस्तेमाल करना है और प्रैक्टिकली किस तरह से सिग्नल को चेक करना है, अलग-अलग सिग्नल को हम लोग चेक करके अभी हम देखेंगे। सो, दोस्तों इसके अंदर हम लोग जो पुराने हमारे motherboards है, जो जनरेशन 1, जनरेशन 2, जनरेशन 3, जहाँ पे पीसीएच होता है और desktop के motherboard सेम कॉन्सेप्ट है, तो उसको भी हम लोग ये डिवाइस से चेक कर सकते हैं आराम से। तो जैसे इसके अंदर ये क्लॉक है या फिर ये दोनों क्रिस्टल्स है, जो 32.7 किलोहर्ट्ज का जो आरटीसी क्रिस्टल है या 25 मेगाहर्ट्ज का जो क्रिस्टल है जो क्लॉक जनरेट करता है, या फिर हम लोग ये बायस की जो एक्टिविटीज है, बायस के अंदर pin number 1 chip select, pin number 2 read और पिन नंबर 6 जो क्लॉक सिग्नल है उसको भी हम लोग ये डिवाइस को कनेक्ट करके उसकी एक्टिविटीज को मॉनिटर कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हमारा रैम के साथ जो कम्युनिकेशन होता है एसपीडी के साथ, जिसको एसएम बस बोलते हैं, तो उसको भी हम लोग ये डिवाइस से चेक कर सकते हैं। हम चेक कर सकते हैं एलसीडी के सिग्नल्स को, ये जो बस होता है एसएम बस, जहाँ पे ईडीआईडी सिग्नल जिसको बोलते हैं, जो एलसीडी के साथ कनेक्ट होगा, जो डिस्प्ले आने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, उसको हम लोग चेक कर सकते हैं। तो ये डिवाइस से हम लोग बहुत सारे सिग्नल को प्रैक्टिकली हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं और आराम से इसके अंदर डायग्नोस कर सकते हैं कि कहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है, यानी मेरा सीपीयू रिस्पॉन्ड कर रहा है कि नहीं, पीसीएच रिस्पॉन्ड कर रहा है कि नहीं, बायस की एक्टिविटी, एसआईओ की एक्टिविटी, एलसीडी, रैम, तो काफी आसानी से। तो ये सारे टेस्ट सिग्नल्स है, ये टेस्ट सिग्नल मैं ये डिवाइस को टेस्ट करके दिखाऊंगा और ये डिवाइस से ये सारे के सारे सिग्नल को हम लोग टेस्ट करेंगे और जिससे आपको ये फॉल्ट फाइंडिंग काफी आसानी से हो सकता है। दोस्तों ये एनालाइजर के साथ जो सिग्नल्स आप चेक करोगे तो वो एनालाइजर के साथ अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे, ये बुक्स है जो हम लोग का स्पेशल बुक्स है और ये रिवाइज एडिशंस है, जिसके अंदर ये जो सिग्नल हमने दिखा है वो सारे के सारे सिग्नल ये बुक के अंदर दिए गए और सारे के सारे टेस्ट पॉइंट्स बहुत ही इजी तरीके से इसके अंदर दिखाए गए, जिससे हजारों, दुनिया के हजारों लोगों ने इसके बुक्स का इस्तेमाल किया है और we are proud of it. और लोग इस्तेमाल करके एक अच्छे इंजीनियर्स बन रहे, काफ़ी सस्ते प्राइस में। मतलब अगर आप कोर्स करने के जाएंगे तो तीस हज़ार, चालीस हज़ार कौन सी इंस्टीट्यूट्स है, क्या है। तो अगर आप कहाँ पे भी कोर्स कर रहे हो या यूट्यूब पे वीडियो देख के भी कर रहे हो और आप ये बुक्स को अगर रेफर करेंगे तो एग्जैक्टली एक्यूरेट टेस्ट पॉइंट इसके अंदर दिए गए और ये रिवाइज एडिशंस है, इसके अंदर टाइप सी, न्यू जनरेशंस, सारे सिग्नल, सारे सारे सिग्नल्स को इसके अंदर दिया गया है और आराम से इसको आप अच्छे इंजीनियर बन सकते हो। एनालाइजर के साथ ये बुक्स भी आप इस्तेमाल करेंगे तो एक बेस्ट आपका एक कॉम्बिनेशन या थियरी और practical दोनों अच्छा आपका हो सकता है। और अगर आप एप्पल में अगर काम कर रहे हो, MacBook Pro, MacBook Air, Type C और जो T2 जो लेटेस्ट 2018, 2092, 2020 तक के जो laptops है, अगर उसको भी आप रिपेयर कर रहे हो तो आप ये बुक्स का भी जो dedicated to the MacBook Air और मैकबुक प्रो के लिए, तो वो भी आप इस्तेमाल करके आप एक अच्छे इंजीनियर बन सकते हो। तो दोनों ही कॉम्बो ऑफर है, आप ये दोनों कॉम्बो बुक्स को यानी एप्पल और विंडोज, ये दोनों कॉम्बो बुक्स को ये यूज करके साथ साथ वो एनालाइजर को आप यूज करके एक कॉम्बिनेशन आप बेस्ट आपके पास एक सेटअप हो जाएगा और एक बेस्ट सेटअप से आपका जो रिजल्ट है वो काफी अच्छा आ जाएगा। तो दोस्तों ये एनालाइजर को हम अभी यूएसबी पोर्ट को कनेक्ट करेंगे। उसके बाद ये हमारे हाथ में दो प्रोब्स है, एक रेड प्रोब्स और एक ब्लैक प्रोब्स। ब्लैक प्रोब्स को हम ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे, जैसे जस्ट लाइक मल्टीमीटर को हम लोग ग्राउंड कनेक्ट करते हैं उसी तरह से ब्लैक प्रोब को हम लोग ग्राउंड कनेक्ट करेंगे। और जो रेड प्रोब्स है, ये रेड प्रोब से हम लोग signal चेक करेंगे, राइट। तो ये बेसिक एकदम सिंपल है, लेकिन उसके पहले हमें वो एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, जो सैले का एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करेंगे और वो एप्लीकेशन को रन करेंगे। ये एप्लीकेशन को हम रन करेंगे और अभी हमारे डिवाइस हो गया रेडी, राइट। अभी यहाँ पे मेरा एक प्ले बटन दिख रहा है, तो जो signal मुझे चेक करने हैं तो मुझे प्ले बटन को दबाना है और प्ले बटन दबाने के बाद जो मेरे सिग्नल्स है वो कैप्चर होना स्टार्ट करेंगे। इसके अंदर एक खासियत है कि कभी-कभी हमारा ऑसिलोस्कोप पे क्या होता है कि हम लोग जब signal को चेक करते हैं तो हमारा ध्यान नहीं रहता है, लेकिन इसके अंदर खासियत है कि जो signal है वो सीधा कैप्चर हो जाती है, यानी सीधे signal सीधा स्टोर हो जाते हैं, तो हम लोग उसको दोबारा रीचेक भी कर सकते हैं। यानी जैसे मैंने टेस्ट लगाया है, कोई क्लॉक या फ्रेम signal को मैं देख रहा हूं और मेरा ध्यान नहीं है, तो यहाँ पे जैसे मैं प्ले बटन दबाऊंगा सारे के सारे signal कैप्चर हो जाएंगे और उसको हम लोग रीचेक कर सकते हैं आराम से, कोई signal आ रहा है कि नहीं आ रहा है उसको आराम से हम लोग देख सकते हैं, राइट। तो अभी हमने डिवाइस को रेडी करके रखा है, डिवाइस को कनेक्ट किया है यूएसबी पोर्ट्स में, ये motherboard भी मेरा रेडी है चेक करने के लिए। एक प्रोब को मैंने ग्राउंड कनेक्ट कर दिया है, एक प्रोब से हम लोग signal को चेक करेंगे और एप्लीकेशन भी रेडी है। तो सबसे पहला हम लोग जो signal है वो चेक करेंगे एसआईओ के ऊपर का। अभी हम लोग इसका डायग्राम खोलेंगे और एसआईओ के ऊपर signal को चेक करेंगे। डायग्राम्स तो मेरा यहाँ पे ओपन है और एसआईओ के पेज पे, तो एसआईओ की एक्टिविटी को हम लोग मॉनिटर कर सकते हैं यहाँ पे। तो एसआईओ को चलने के लिए सबसे पहले क्लॉक, मतलब एसआईओ का जो खुद का क्लॉक होता है। अभी जो पुराने motherboard में था क्या था कि एसआईओ को खुद का एक क्रिस्टल होता था, लेकिन जो अभी नए motherboard है जो उसके अंदर एसआईओ को पीसीएच या सीपीयू क्लॉक दे देता है और वो signal को बोलते हैं सुस क्लॉक।
तो ये सुस क्लॉक जैसे motherboard को हम लोग पावर देंगे और पावर बटन को ऑन करेंगे तो ये सुस क्लॉक सीधा एसआईओ के ऊपर चले जाता है और एसआईओ काम करना स्टार्ट कर देता है। तो सुस क्लॉक जो हमारा फ्रीक्वेंसी होता है होता है 32.7 किलोहर्ट्ज, जिसको हम लोग ये एनालाइजर से चेक कर सकते हैं। तो पिन नंबर है मेरा 123 सुस क्लॉक, और इसको हम लोग अभी चेक करेंगे। तो दोस्तों अभी हम लोग सुस क्लॉक चेक करेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्ले बटन दबाया और सिस्टम को जब मैं ऑन करता हूँ एसआईओ की सुस क्लॉक पिन पे, तो जैसे मेरा सिस्टम ऑन हो जाता है तो यहाँ पे देखो ये जो दिख रहा है ना सिग्नल, ये सिग्नल दिख रहे हैं, तो इसको हम लोग इस तरह से देख सकते हैं। ये देखो क्लॉक दिख रहा है, ये क्लॉक दिख रहा है। तो इसको यहाँ पे हम लोग ऐसे जूम इन या जूम आउट करके मॉनिटरिंग भी कर सकते हैं। जो हमारा सुस क्लॉक है जो यहाँ पे एसआईओ पे आता है, तो दिख रहे हैं एसआईओ पे आ रहा है क्लॉक, तो ये सुस क्लॉक है। यानी एसआईओ को काम करने के लिए, एसआईओ को काम करने के लिए क्या क्या चाहिए? एसआईओ को काम करने के लिए सप्लाई, ईसी रीसेट, राइट, और उसके बाद सुस क्लॉक, उसके बाद एसआईओ एक्टिवेट हो जाता है। तो ये सिग्नल को हम लोग चेक कर सकते हैं यहाँ पे। दूसरा हम लोग चेक करेंगे क्लॉक, क्लॉक हम चेक करेंगे वापस सेम एसआईओ पे चेक करेंगे, और उसके बाद हम लोग चेक करेंगे फ्रेम सिग्नल। तो क्लॉक सिग्नल है हमारा number four, pin number four frame है, और pin number twelve, pin number twelve को हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे जो क्लॉक है, राइट। तो क्लॉक अगर यहाँ पे आता है यानी हमारा मेन क्लॉक जो है वो एक्टिवेट हो गया। अगर ये मेन क्लॉक अगर नहीं आता है तो हमारा ये 25 मेगाहर्ट्ज का क्रिस्टल खराब हो सकता है, या फिर पीसीएच जो क्लॉक जनरेट करता है वो क्लॉक नहीं जनरेट कर रहा है। तो इस क्लॉक को हम चेक करेंगे पिन नंबर 12 पे। तो यहाँ पे मेरा एनालाइजर रेडी है और यहाँ पे मैं प्ले बटन दबाऊंगा और सिस्टम को मैं ऑन करूंगा, और यहाँ पे दिख, दिख रहा है मेरा क्लॉक। जैसे मैं सिस्टम को ऑन किया और पिन नंबर जो 12 है, जो एसआईओ का पिन नंबर 12 है, और 12 को जैसे मैंने कनेक्ट किया तो यहाँ पे ये मेरा जो क्लॉक है वो दिख रहा है, पिन नंबर 12, यहाँ पे मेरा क्लॉक। यानी ये क्लॉक अगर आया तो हम समझ सकते हैं कि हमारा सिस्टम का जो क्लॉक है वो चल रहा है, राइट। तो इस तरह से मॉनिटरिंग होगा। क्लॉक के बाद हम लोग चेक करेंगे बायस की एक्टिविटी। तो दोस्तों हम लोग बायस की एक्टिविटी को देखेंगे तो यहाँ पे मेरा जो बायस है, यहाँ पे मेरा जो बायस है, बायस का पिन नंबर वन होता है चिप सिलेक्ट, और बायस का पिन नंबर टू होता है रीड, बायस का पिन नंबर सिक्स होता है क्लॉक। तो हम लोग बायस के पिन नंबर टू को देखेंगे। बायस का टू नंबर पे मेरा जो सिग्नल आएगा यानी रीड सिग्नल आएंगे, यानी ऑब्वियसली मेरा क्लॉक आया रहेगा। तो हम लोग डायरेक्ट बायस के पिन नंबर टू को चेक करेंगे जहां पे हमारा रीड सिग्नल आएंगे। जैसे मैं यहाँ पे प्ले बटन दबाऊंगा और सिस्टम को ऑन करूंगा तो वहां पे मुझे सिग्नल दिखाने चाहिए। दिख रहे सिग्नल?
तो ये signal को हम लोग दोबारा मॉनिटर, क्योंकि ये signal देखो यहाँ पे गए तो इस signal को देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे ऐसे, जैसे मैंने पहले बताया कि जो बायस की जो एक्टिविटीज होती है वो इनिशियल स्टेज में होती है, वो बाद में नहीं होती है। तो ये एनालाइजर से हम लोग वो बायस की एक्टिविटीज को मॉनिटर कर सकते हैं, क्योंकि इनिशियल स्टेज में ये जो signal जो दिख रहे हैं हमें, वो signal को हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, उसको एनालाइज कर सकते हैं। दिख रहे हैं ये signal, ये signal को हम लोग एनालाइज कर सकते हैं अच्छी तरह से, उसकी एक्टिविटी को मॉनिटरिंग कर सकते हैं। और ये जो एसपीआई कम्युनिकेशन है वो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसके अंदर ये नहीं हमें मालूम पड़ेगा कि बायस वो ओके चिप्स है या फॉल्टी है, यानी बायस का जो प्रोग्राम है वो करप्ट है कि परफेक्ट है, वो नहीं मॉनिटर कर सकते। बट ये डेफिनेटली हार्डवेयर वाइज हम लोग मॉनिटर कर सकते हैं कि हमारा जो सीपीयू है वो ओके है और बायस चिप भी ओके है, बायस का चिप यानी हार्डवेयर ओके और सीपीयू उसको एक्सेस कर रहा है, जो उसकी एक्टिविटीज है वो हो रही है, इसको हम लोग यहाँ पे मॉनिटर कर सकते हैं, ठीक है। और अभी हम दूसरा जो signal करेंगे वो सीपीयू की एक्टिविटी, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रेम signal. तो फ्रेम signal हम लोग पहला हम लोग डायग्राम्स ओपन करेंगे, स्कीमेटिक डायग्राम ओपन करेंगे और फ्रेम signal का ये सारे के सारे signal हम लोग एलपीसी पोर्ट्स पे, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि बहुत सारे बसेस होते हैं, तो उसके अंदर एक बस होता है एलपीसी यानी लो पिन काउंट। अभी ईएसपीआई करके नया बस है जो लेटेस्ट जनरेशन के अंदर, तो यहाँ पे हम लोग ये एलपीसी फ्रेम signal को देखेंगे। तो ये फ्रेम signal मेरा है पिन नंबर चार, ये वाला, ठीक है। तो इसको हम लोग चेक करेंगे। तो फ्रेम signal क्या है कि फ्रेम signal जब आता है हम लोग ऐसे एज्यूम कर सकते हैं कि सीपीयू की एक्टिविटीज हो रही है, सीपीयू अपना काम कर रहा है, ऐसा हम लोग एज्यूम कर सकते हैं। तो वो signal को अभी हम चेक करेंगे। एनालाइजर को पिन नंबर फोर पे लगाया बाय एसआईओ के, और एप्लीकेशंस को मैंने ओपन किया और इसको मैं प्ले किया, सिस्टम को मैंने ऑन किया और यहाँ पे देखो, यहाँ पे signal आके गए, देखो ये signal आके गए। तो मैं क्या करूंगा, इसको पीछे लेके जाऊंगा इस तरह से, आई टू ड्रैग, ड्रैग करके, ड्रैग करके मैं यहाँ पे लेके आया। तो यहाँ पे हमें ये जो देखो डेटा दिख रहा है, तो ये जो डेटा है ये मेरा फ्रेम signal है, ये एक्टिविटी यानी मेरा फ्रेम signal, यानी हमारा सीपीयू जो है वो काम कर रहा है, ठीक है ना। तो इससे हम लोग एज्यूम कर सकते हैं कि मेरा सीपीयू ओके है, ये फ्रेम signal, राइट। तो इस तरह से हमें ये signal को चेक करना है, अलग अलग signal, यानी हम लोग बक कन्वर्टर का जो signal होते हैं जो गेट पे, जो mosfet के गेट पे, उसको भी हम लोग ये इस डिवाइस से मॉनिटर कर सकते हैं। इसको हम लोग ये signal को मॉनिटर कर सकते हैं। जैसे डेल के अंदर एडाप्टर आईडी signal होता है, मतलब एडाप्टर से वो एडीआईडी signal निकलता है, जिसको पीएसआईडी भी बोलते हैं। तो और वो पीएसआईडी signal यहाँ से सीधा निकल के एसआईओ के पिन पे जाता है, तो उसको भी हम लोग चेक कर सकते हैं। और एलपीसी बस को चेक कर सकते हैं, ईडीपी बस को चेक कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारे बसेस को चेक करते हैं। अभी हम लोग और एक बस को चेक करेंगे, एसपीडी को।
सो, दोस्तों अभी हम लोग चेक करेंगे रैम की एक्टिविटीज, जहाँ पे रैम जो चिप्स है हमारा, जैसे हम जानते हैं कि रैम को तीन सप्लाई लगते हैं, वीडीडी, वीटीटी और एसपीडी। तो जो एसपीडी है यानी क्या, एसपीडी यानी रैम के ऊपर एक छोटी चिप्स होती है जिसको बोलते हैं एसपीडी, यानी सीरियल प्रेजेंस डिटेक्ट, यानी वो रैम का एक बायस है। अब ये बायस रैम की साइज कितनी है या और रैम का कौन सा मेक का है, ये सारी इंफॉर्मेशन वो एसपीडी चिप्स के अंदर होती है। तो जब पावर ऑन सेल्फ टेस्ट यानी बायस जब पावर ऑन सेल्फ टेस्ट करता है, जिसको पोस्ट बोलते हैं, और तभी वो रैम के वो इसको एक्सेस करता है, उसके इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकता है, और हम लोग ये डिवाइस से वो जो रैम की जो एक्टिविटीज है उसको मॉनिटर कर सकते हैं, जो एसपीडी सिग्नल को मॉनिटर कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. तो यहाँ पे हमने एक रैम सॉकेट टेस्टर लगाया, एक डमी रैम सॉकेट टेस्टर, जिसकी ये वाली पिन पे ये दो पिन हमें जो यहाँ पे दिख रही है वो टेस्ट पॉइंट्स है, जहाँ पे हम लोग ये एसएम बस को चेक करेंगे और ये एसएम बस हमें हमारे एनालाइजर में दिखाएगी, सिग्नल की एक्टिविटीज को दिखाएगी, जिसको हम मॉनिटर कर सकते हैं। तो एसपीडी बस पे एनालाइजर को कनेक्ट किया है, एनालाइजर मेरा रेडी है, और फिर हम सिस्टम को ऑन करेंगे, सिग्नल्स की एक्टिविटीज को ऑब्जर्व करेंगे। सो सिस्टम अभी ऑफ है, ये सिस्टम को हमने टर्न ऑन करेंगे। अभी सिस्टम को ये दिख रहा है जो डेटा, ये मेरा डेटा है यहाँ पे जो एसपीडी के एक्टिविटीज है। तो यहाँ पे मुझे सेट करना है, मतलब माउस, ये जो मेरा माउस है इसको मैं स्क्रॉल कर सकता हूँ और डेटा ऐसे चेक कर सकता हूँ, यानी प्रॉपर मैं इसको प्रॉपर एनालाइज कर सकता हूँ उसकी फ्रीक्वेंसी। इस डिवाइस से हम लोग फ्रीक्वेंसी को नहीं मॉनिटर कर सकते या कोई एनालॉग सिग्नल को नहीं मॉनिटर कर सकते। कोई इसको वोल्टेज चेक करने के लिए देखेगा तो वोल्टेज कुछ चेक नहीं होगा, या फिर फ्रीक्वेंसी को हम लोग नहीं चेक कर सकते, लेकिन डिजिटल सिग्नल को हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं और हमारा पर्पज जो है, जो डायग्नोजिंग का जो पर्पज है, उससे हमारा सॉल्व हो सकता है और हमें पता चल सकता है कि कौन सा डिवाइस काम नहीं कर रहा है। सो, दोस्तों thank you very much for watching this video. तो मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करके बताया और practical हमने देखा कि किस तरह से ये एनालाइजर बहुत ही ईजी है, जिस एनालाइजर से हम डिवाइस को टेस्ट कर सकते हैं, हमारे जो motherboards के जो सिग्नल्स है उसको हम लोग चेक कर सकते हैं, सारे के सारे सिग्नल को चेक कर सकते हैं और हमारी फॉल्ट फाइंडिंग को इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। क्योंकि हमारा मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम क्या होता है कि नो डिस्प्ले के लिए हमारी गाड़ी अटक जाती है या कभी कोई डिवाइस डिटेक्ट नहीं करता है, जैसे यूएसबी है उसके लिए भी हम लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या साटा सेक्शन है या एसएसडी है डिटेक्ट नहीं कर रहा है, जहां पे सिग्नल या वाइब्रेशन या ऑसिलेशन होता है तो वहां पे हमारा मल्टीमीटर काम नहीं करेगा, राइट। सारे सिग्नल जहां पे सिग्नल्स है तो वहां पे ये डिवाइस का आप इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे एसपीआई बस हो, एलपीसी बस हो, साटा सिग्नल हो या और भी कोई भी सिग्नल, तो आप आराम से इसको डायग्नोस कर सकते हो और अपने फॉल्ट फाइंडिंग को इंप्रूवमेंट कर सकते हो। तो ये डिवाइस आप हमसे खरीद सकते हैं और काफी अच्छा प्राइस है इसका, मतलब आपका ऑसिलोस्कोप का काफी सारा पैसा बच जाएगा और एक आम इंजीनियर भी उसको इस्तेमाल करके एक अच्छा इंजीनियर बन सकता है, उसके आउटपुट्स को अच्छा निकाल सकता है। मतलब आपको फटाफट डायग्नोसिंग करके एग्जैक्टली पता चल सकता है कि कहाँ पे प्रॉब्लम्स है और ये डिवाइस को इस्तेमाल करके आप एक अच्छे इंजीनियर तो डेफिनेटली बन सकते हो। रिजल्ट आपका फास्ट होगा और एग्जैक्टली आपको पता चलेगा कहाँ पे प्रॉब्लम है, क्योंकि ट्रायल एंड एरर करना नहीं पड़ेगा। तो ये डिवाइस को आप हमसे ऑर्डर कर सकते हो। तो इस डिवाइस को ऑर्डर करने के लिए जो नंबर दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके ये डिवाइस को ऑर्डर करके आप एक अच्छे इंजीनियर बन सकते हो। So thank you very much.